अजगल करांगे उस चठी वारे जो अपने अखीरले समेच गुरु गोबिन सिंग जी ने आगरे दी तर्ती तो पंजाब दे एक पेंड़ दी संगत नो लिखी उस ची गुरु साहब लिख देने कि असी थोड़े ही दिनानू पंजाब आमांगे किस जगा ते गुरु साहब ने सिखा नो हथियार लेके आउन लिगया सी एक गलता पा सब जान देया के दीनने का अंगर दी तर्ती ते जफर नामा लिखन तो बाद गुरु साहब दमदमा साहब रहे ते उस तो बाद उथों दखन नो रवाना होए उन जदों इस सफर दी गल कर देया ता अपा नू जादा तर एही पता के गुरु साहब पंजाब तो दखन गए ते उथे जाके मादोदास नू मिले ते उनू बंदा सिंग बहादर बना के थापड़ा देके पंजाब पे जिया पर पंजाब तो नादेड साहिब दे बिचकार ओह सवा साल गुरु साहब किधे सी ते की कीता ते गुरु साहिब दी अगए की प्लैनिक सी उस दे बारे आपा गल करांगे आगरे तो लिखी उस चठीच लिखिया सी गुरु साहब ने के असी थोड़े देंच पंजाब आम गुरु साहब आगरे तो नादेर साब चलेगे गुरु साहब दी लिखी ओ चिठी हूब हूथ हनू पढ़के सनामागे इस सब समझनतों पहला आपानू एक चीज जाननी जरूरी आ के गुरु साहब पंजाब तो दखन क्यों गए इदे वारे अलग अलग इतिहास कारा ने अड़ अड़ कारंद से ने कई ए कहन दे के गुरु साहब पौन पानी बदन लई दखन गए सी पंजाब तो कई कहन दे और अंग जेव नू मिल लई गए सी कई यानने ए कहा के उथे मराठेयां ते जलम हो रे सी ते गुरु साहब उनना दी मदद कर ली गए सी कई यानने एथों तक कैदता के गुरु गोबिन सिंग जी पंजाब दे सिखा नाल नराज सी जड़ी के बिलकुल सरासर गल्त गला एथ वाननों अगे जाके पुरूफ करांगे एसे ही वीडियो जी के गुरु साहब पंजाब दे सिखा नाल नराज बिलकुल नहीं सी गे तक गुरु साहब दखण क्यों गए उनने एक गला अपन सब नू पता के गुरु गोबिन सिंग जी ने दीने का अंगर दी तरती तो और अंगजेव नू जफर नामा पे जया मिल देने मैं नू आके दखंच मिलो के जे तुसी नहीं मिलोंगे ता मैं फाज लेके आऊंगा ते तो हानू टकरूंगा ए तमकी दिती सी और अंगजेव ने किया सी के जे आम सादां बंगू बाकी सादां बंगू रहना एं संत फकीरां बंगू ता रही जाओ बिना बगावत करें ओ अधकारी सी ओ गुरु गोबिन सिंग जी नू लेना ए सी ता गुरु साहब ने किहा के असी तो हाडे नाल नहीं जामागे के इस चिठी दा असी त सली बख्ष जवाब लिखांगे और अंगजेव नू ता ओ जवाब सी जफर नामा पंजाँ प्यार यां चो एक पाई दया सिंग ते पाई तरम सिंग जफर नामा लेके गए सी और अंगजेव को लगए जदों जफर नामा पढ़ दा है ता उदे पैरा थलों जमीन निकल जा दिया उदा हंकार चकना चूर हो जानदा है उन्हों एसी एक संत फकीर बंदा है के मेरी तम कीनल डर जाएगा पर गुरू साहब दा एक एक बोल और अंगजेव दे हंकार दे किले नू ता रया सी फिर नर्म हो गया और अंगजेव ने फिर एक फर्मान होर पे जया उफर्म गुरू गोबिन सेंग जी दा दखन आन लई के इननु राज कोई भी दिक्कत नहीं आनी चाही दी के जाओ ते गुरू साहब नू मनाओ दखन आन लई ओ दो बंदे भी और अंगजेव ने सेलेक्ट कर ले सीगे आप दे खास बंदे महम्मद बेग गुर्जवाला ते गुरू साहब दे नाल एहे दखन एमद नगर आन गे जिते और अंग जेव रुक्या होया सीगा पर गुरू साहब नहीं जान दे उना नाल तक गुरू साहब दखन क्यों गए कई मिन्ने गुजर गए सी उस्तो बाद जदों पाई तारम सिंग ते पाई दया सिंग जी पस नहीं आए कोई भी खबर उनना दी नहीं आओ दी ताँ गुरू साहब फेर दखन जान दा फैसला कर देने के और अंग जेव नू मैं दखन जाके मिलांगा क्योंके उनना नू मिलने ची कोई समस्या नी सी जफर नामेच भी गुरू साहब ने लिखिया सी के तू इथे आजा कंगड़ दी तरती ते के तेनू मिलने नहीं गुरू साहब ने जफर नामेच भी लिखिया आए के तशरीफ दरकस्बै कंगड़ कुनत वजा पास मुलाकात बाहम सबत के तू कंगड़े दी तरती ते आजा उथे तेरे ना मुलाकात करांगे यसी इत्थो साहब आके गुरू गोबिन सिंग जी नू अरंग जेव नू मिलने चे कोई भी समस्या नहीं सीगी पर ओहो अरंग जेव दी तू आस बिलकुल नहीं सी बरदास्ट कर रहे तक गुरू साहब दमदमा साहब दी तरती तो रवाना हुंदे ने सरसा पुश्कर हुंदे हुए पहुंच द गुरू साहब देने तो अरंग जेव दे मरन दी खबर गुरू गोबिन सिंग जी नू मिल दिया तक गुरू गोबिन सिंग जी उथे ही रुक जान देने उथे रुकन दे मतलब दो भी साफ हुंदा है कि जिसनू मिलने चले सी कि उता मर गया हुना सी अग्ये जाके की करना ह पर इते एक होर टर्निंग पॉइंट होंदा है और अंगजेव दी मौत तो बाद उधे तख्त दे तिन दावेदार सी उधे तिन पुत्तर सब तो बड़ा शहजादा मुझम जो बाच बहादर शा बांदा है दूसरा सी गा मुहम्मद आजम तीसरा सी गा कामबक्ष शहजादा मुझम आगरे तो ग्यारा साओ किलोमेटर पिशावर्च बैठा सी ते मौहम्मद आजम एहमद नगर बैठा सी ते तीसरा कामबक्ष भीजापूर बैठा सी तिनना ने दावेदारी ठोग ती के अगले बादशा असी बनांगे पर सब तो जड़ी में टकर सी वो शहजादा मुझम ते मौहमद आजम चिसी ता आगरे नू पाजदे ने फिरे है दोननो एदरों शहजादा मुझम भी पिशावर्टों आगरे वालनू पाजदा ते लहो और आके आप दे आपनो बादशा कोशिक कर देंदा आपने आपनो खिताब देंदा बहादर्शा दा पंजाब जदों हो एंटर करदा ता उनू चेपता हों दा है गुरु गोबिन सिंग जी दा क्योंके बहादर्शा सी गाजड़ा एहे गुरु गोबिन सिंग जी नू एक पीर पैगंबर मानदा सी ते अपने बाकी जड़े पर आ सी ओनना नालो वदिया सी ते और अंगजेव नालो विए है वदिया सी ता उथे फिरे है पाई नांदलाल जीनू पे इस दाए के जाओ गुरु गोविन सिंग जीनू जाके बेंती करो के इस जंगच मेरी मदद करो उन तुसी सोचोंगे के एक मुगल क्यों गुरु गो जबान सी ओके में गुरु गोविन सिंग हुआ। को जाने को गोविन सिंग जी डे दरवारी कभी बाँ देने दे इस इसलाके वीडियो बनाए हुआ तसी देख सक दियौह। गरु गोविन सिंग जी दे पर संब्सी को पागता शाला चुका सुध। पाई नांदलाल जी नू फिर पता लगदा है के गुरुगोबिन सिंग जी दखन दे सफर बलनों गए होए ने गुरुगोबिन सिंग जी उस समय सी के बगवर बगवर जाके पाई नांदलाल गुरुगोबिन सिंग जी नू मिल देने ते बेन्थी करदेने के सहजादा मुञळब करदेने के सहजादा मुझम था डी मदद चोंदा एक गुरू गोबिन सिंग जी ने पहला मना कीता ते सहजादा मुख्जम जानी के बहादर शाह, बाकी अर अंग जेव दे पुत्रा नालों वदिया सी ते इस करके गुर गोविन सिंग जी फिर फैसला कर देने के चलो एदी मदद कर दिनने या, उन एक चीज देखो, अपनी किसे नाल दुश्मनी होवे, अपनी सारी उमर सोच देखो. जिकराख देखो गुरु गुबिन सिंग जी था कि सारे वैर्पल आके उस बंदे दी मदद करने जा रहे ने गुरु गुबिन सिंग जी ने फिर पाईत तरम सिंग पाईत दया सिंग जी दे नाल तिन सो सिंगा दा जथा बहादर्शा दी मदद करनी पे जया जजुए जंग हुन दिया मत्वरा कोले जजुआ बहादर्शा ते महम्मद आजम दी जंग हुन दिया ते महम्मद आजम ते ओदा पुत्तर उस जंग जमारे जन देने ते जित हो जान्दिया बहादर शादियों बन जान्दा है बादशाः उन एथे एक चीज ते आन देन वालिया के बहादर शाः जिदे कोल तक्रीबन एक लख दी फौज सी उन तिन सो बंदे अनल की फर्क पहना सी उने मदद क्यों मंगी गुर्गोबिन सिंग जी ने सिर्फ तिन सो सिंग पेजे सी गिंती पक्षों जे देखिये तब हादर शाः नू एक फौज दी कोई लोड नी सी पर ओ गुर्गोबिन सिंग जी नू एक पीर पैगंबर मानदा सी नॉर्मल इंसान नहीं मानदा सी गुर्गोबिन सिंग जी दा अशीरबाद लेना चांजाओ उधै है यगीन सी के गुरुबिन सिंग जी वर पीर प्रुचे झांग जिती ह요 वही यह हो जो बाद्शाब बनेया। बहाधर्शा जजुए तो चलै गया आगरे आगरे एक वड़ा खजाना उदे हाथ लग गया ते गुरु साहब गो औरतों चले के दिली दिली होनो ना दा पंजाब जान दा प्लैन सीगा क्योंकि अग्गे जान दा ता कोई होन मतलब बंदा ही नी सीगा आगरे बैठा फिर बहादर्शा गुरु साहब नू स जुए दी जंग जंग तो तकरीबन एक मीना छे दिन बाद गुरु गोबिन सिंग जी बहादर्शा दे दरवार्च जान देने जानी के ओहो एक मीना गुरु गोबिन सिंग जी दिली जरुके बहादर्शा दे दरवार्च जदों ओहो जान देने ता उथे की हुंदा है बह अगलन अधा जो बाद्िशा हुन्दा सी उन्नु पाद्षा आख देसे लोग। पाद्षा देखे अगें खड़े सीघें सचे पाद्षा। क्यूंके गुरू-काल्च जो सिक्ग हुन्दे सी गुरू-से बाननु सच्चा पाद्षा अख देसे। गुरूसाहिब ने सीस नहीं चुकाया बहादर्शाव ते अगे बल्के बहादरशाह गुरूसाह नू देहके अपने तफ्ट तो खड़ा हो जानदा है ते सीस चुकाkayा गुरूसाव अगे गुरूसाव ते बहुत आधर मान करदा है ते कीमती तौफ़े दिन्दा है गुरू साहिब नो एथे जो दो आपा इते हासिक दस्तावेज फरोल के देख देया एहकाम में आलमगीरी ते अखबारा दरवारे मौला जो मुगला दे समें बहादर शाह दे समें अखबार सी उस जो भी जिकर मिलदा है के गुरू गोबिन सिंग जी नो ओथे बहादर शाह ने कीमती तौफ़े देते उनों केंदे सी खिलत बादशाह जो तौफ़े देंदा सी उनों केंदे सी खिलत एक पशाक देती मेंगे होर कीमती तौफ़े देते जीदा जिकर गुर्गोबिन सिंग जी ओ खत्च कर देने जो पंजाब दे सिखानू ओना ने पेज जया सी उस टेम ते ओधी कीमत कड़ी गई क्योंके बादशा जो तौफे दिन्दा सी ओधी कीमत ओ रिकॉर्ड चे लेख दे सी गुर्गोबिन सिंग जी ने ओख खिलत दी पशाब देन्दा ओधी कीमत सी ते एक रवाज सी के जो खिलत बादशा दिन्दा है ओधे ही पशाख पौणी पेंदी सी पर गुरु साहब ने ओपशाख नहीं पेंदी हो थे गुर्गोबिन सिंग जी आगरे तकरीबन चार मीन ने रुक देने गुरु साहब चार मीन ने आगरे क्यों रुके उत्थों पंजाब क्यों नी गए हो बहादर शाह नो इस समेच गुरु गोबिन सिंग जी कई वार मिले क्योंके और अंग जेव नाल गल करन लिये हो पंजाब तो निकले सी दखन वाल नो ते ओही गल बात ओहो करना चौदे सी होना बहादर शाह ना क्योंके बहादर शाह ना संबंद भी होना दे चंगे सी भहादर शाह इसたो पहलना लहोर दा गवरनर सी जो तो अ सारे इंसिडेन्ट हों देने के अननादपुर साब नो केरा पैन दा आये थे सोहां खा के मुक्रे पहाड़ी राजे ते मुगला दी फौज ते उस तो बाद वजीद खान के में गुरु गोबिन सिंग जी दे छोटे साहब जादेयां ते माता गुजर कौर नो शहीद करवादें दाए इस ते सारिया चीजन दे जवाब चाही दे सीगे गुरु गोबिन सिंग जी नो मुगल तक्ता हो जादतना में तो बाद ते गुरु मबिन सिंग जी भी गलबात लए त्यार सीगे क्योंकि जे एक चीज देखी जावे गुरु गोबिन सिंग जी दी सक्षियत चौं तो गुरु गोबिन सिंग जी ने तलवार चक्कन चक्कदे भी जल्दवाजी ने की ती गुरु गोबिन सिंग जी एक लडाकू एक योदा बाच चौं सी के गुरु गोबिन सिंग जी सब तो पहला अपनी आत्मा जो एक फकीर इंसान सी उन्ना नू मजबूर कीता गया तलवार चक्कन लई ते गुरु साहब हुन भी तखतनाल गलबात ही करना चाओंदे सी ते वजीद खान वर गे दोशियानू सजाद बौणी चाओंदे सी क्योंके गुरु गोबिन सिंग जी ते बहुत वड़ी जम्मेवारी सी खालसा पंथ दी उन्ना दा सजाया होया खालसा पंथ अग्ये लेके जाना सी गया उन्ना ने इस करके गुरु गोबिन सिंग जी जी उन्हा था पहला था भी इतिहास चक के देख लिया नान्दपुर्दिया जंगां तो पहला था उन्हा ने लडाइयां चागड़यानू हमेशा वाइड ही कीता है एक हद तक बहादर शा नाल मुलाकातां हो कर देने थे कई ते बहादर शा दी मुलाकात उना नाल बहुत पॉजिटिव हुन दिया तक गुरु गोबिन सिंग जी दो अक्तूबर 1770 नू आगरे दी तर्ती तो एक हुकम नामा पेज देने अनंदपुर साहिब को लेक पेंडा तौल तौल ए मैं थौनू ओन पढ़के सनाऊंगा कि गुरु गोबिन सिंग जी की सोच रे सी अगे दा की ओना दी अगे दी प्लैनिंग सी हूब हूब ओना दे जो शब्द सी ओ मैं थौनू दास्तां गुरु गोबिन सिंग जी दा हत लेक्त हुकम नामा है गुरु गोबिन सिंग जी इस लेख देने के सर्ब संगत तौल की तुसी मेरा खालसा है गुरु रखेगा गुरु गुरु जपना जनम सवरेगा सर्ब सुख नाल पात्षा पास आए सिरोपाओ अर सथ हजार की तुख तुखी जड़ाओ इनाम होई यह होन सथ हजार दी तुख तुखी ते सुरोपाओ ओ मेंचन कीता गुरु गोबिन सिंग जी ने जो बहादर शाह ने तोफे पेंट कीते सी अपने दरवार ची गुरु गोबिन सिंग जी नूँ होर भी कम गुरु का सदका सब होते हैं उस तो अगे गुरु साब लिख देने के जड़ी के बहुत इंपोर्टेंट गाला उन एक चीज देखो के ये पापियां ने कीता की सी गुरु गोबिन सिंग जी दा इना प्यारा शहर अनांदपूर साहिब खाल से दा जनम स्थान अनांदपूर साहिब तो गुरु गोबिन सिंग जी नू के में इना ने चूटियां सोहां खा के उथो रवाना कीता गुरु गोबिन सिंग जी दे अनांदपूर छड़न तो बाद के में इना ने तहस नहस कर दता आनदपुर साहिब नू, के गुर्गोबिन सिंग जी क्यते वापस ना जान। ते एथे गुर्गोबिन सिंग जी लिख देने के असी भी थोड़े ही दिना ने आवते हाँ गुर्गोबिन सिंग जी पंजाब जाना चौँदे सी अपने प्यारयानूं मिलना चौँदे सी अपनी तर्ती ते जाना चौँदे सी अपने खाल से को जाना चौँदे सी सरबत संगत खाल से को मेरा हुकम है अपस में मेल करना जद असी कहनूर आवते तद सरबत खाल से हथियार बन के हजूर आवना उन इते कहनूर क्योंकि आगरे तों जदों उनना ने पंजाब जाना सी एननदपुर साहिब जाना सी तां रस्तेच आउनदाए कहनूर हुन हथियार क्यों क्या गुरू साहिब ने एक पासे तां हो गल बात कर रहे सी बहादर शाना के तख्त नाल सड़ा कोई भी रोडा ना रहे के असी अपने कमा कारां ते त्यान देगे अपने खाल से त्यान देगे ते दूसरे पासे गुरू साहब कह रहे ने के हथियार लेके आउना ए हथियार किनना वास्ते सी क्योंके जो असल वैरी सी जो ए सारियां चीज़ां दी जड़ सी ओ कौन सी वजीद खान होनी पहाड़ी राजे कहनूर दे लागे ही पहाड़ी राजे रहेंदे सी बहादर शाना नजदीकियां दी खबर वजीद खान नो भी पहुंच गई सी वजीद खान भी ओथे ओंदा जदो गुरु साब पंजाब जान दे ए चीज़ दा गुरु साब नो आइडिया सी गुरु साब बहुत अगेरी सोच के चल दे सी गुरु साब नो पता सी के एथों जदों मैं गलबात पूरी कलियर करके जाऊंगा पंजाब ता उथे पहाड़ी राजे ते वजीद खान ज़रूर मेरे ते हमला करन दी कोशिश करन गे उस बास्ते गुरु साब ने क्या सी के हथियार लेके कहनूर आओ गुरु साब दे एक सदे ते संगत लखानी संगत कठी हो जान दी हो थे जगुरु साब आउंदे पंजाब पर गुरु साहब पंजाब वापस नहीं आ सके यह लिखिया गया है समत 1704 मिती कत को एक मां अक्तूबर 1707 और गुरु गोबिन सिंग जी दे हथ लिख्त इस हुकम नामे तो आपा अंदाज्जा ला सकते हैं कि इत थे बहुत पॉजिटिव महौल सी ते गुरु गोबिन सिंग जी पंजाब जाना जाना जाओ दे सी फिर की आहजा होया कि गुरु गोबिन सिंग जी पंजाब दी थान ते ना देड़ साब चलेगे उन ए लिखिया गया है हुकम नामा अक्तूबरच गुरु गोबिन सिंग जी आगरे पहली वार बहादर्शा नूं मिले सी जलाई तक्रीबन चार मीने गुजर चुके सी पर बहादर गुर्गोबिन सिंग जी दियो गुर्गोबिन सिंग जी आगरे तों पंजाब नहीं जा सके इस तों थोड़े ही दिना बाद बहादर शादा प्रा काम बक्ष दखन चे बगावद कर देंदा अब दे नाम दे सिक्चे जारी कर देंदा है के मैं बादशाओ इस तों के बांदर जान दा बहादर शाओ दे पैरां थलनों जमीन निकल जान दिया तो बहादर शाओ फिर फैसला कर दा है दखन जान दा अब दे परादी बगावत नूं तबन दा गुरु साहब दी गल बात हजे कोई सिरे निसी लगी चार मीने हो गए सी ते बाहदर शाओ फिर गुरु साहब नो बेंती कर दा है के मेरे नाली दखन चलो उन एथों पंजाब जान दा तो कोई मतलब है निसी क्योंके पंजाब चीवी दुशमिन बैठे सी गुरु गोबिन सिंग जी दे पुरु गोबिन सिंग जी चौन दे सी के तख्त नालता आवदियां चीजां सुलजा आलियां जान के एच्छों ही बहादर शाह कसदेवे वजीद खान नो ते पहाड़ी राजया नो क्योंके ओ बहुत कमीने सी कहलो उनने आई बाज नहीं सी आउना गुरु साहब ने सब क अनुकसान नहीं सी चौन दे गुरु साहब किसे तों भी डर दें ने ना किसे नु डराया नण अपनी जिंदगी चे पर गुरु साहब खाल सेदाटे सिख संग सौन दे सी जिणा बंदा सोचो अपने पुटा नूशहीद कर वा सकता आप पुत बार सकता आप दा पूरा प परवार नो बचाएए परवार नो बचाएए उदे नाल रएंदे सी नहीं और काफला चाल रहा चाल रहा सी बहादर्शादा काफला चाल रहा सी दखन बलनु और रस्तेज भी रोगदा सी गाउने राजपुताने दे जडे राजे सी गे औननू भी सजामा देनियां सी क्योंके ए राजपुता ने दे राजया ने जड़ी पहली जंग होई सी जजवे दी बहादर शादी महम्मद आजमना इदे चे महम्मद आजम दा साहदता सी उनना नो सजामा देनिया सी ते गुरु सहेब भी आफदा रस्ते चे रोक रोक के ठाँ ठाँ ते सिखीदा परचार कर दे रहे एमिली सी के हाँ बहादर शादे नाली चली गए गुरु साब आफदे अजाद सी के पूरे ओ जदों चेत करदा सी बहादर शादे काफले ना मिल जान दे सी जदों चेत करदा सी यो हो अलाग हो जान दे सी पर एक साल एसाफर एगनाई चलदा रहा ते एक साल च कोई भी गलबात सेरे नहीं लगी बहादर्शा आवदियां ही चीजांच उलजा रहा ते नादेड दी तरती ते पौंच के गुरु साहब ने फिर फैसला कर लिया के हुण बहादर्शाना एगलबात अग्गे नहीं अपने रस्ते अलग कर लें देने अपने रस्ते अलग कर लें देने अपने रस्ते अलग कर लें देने हर टाइम गुरु गोबिन सिंग जी दे बिस्तर ते तलवार हुंदी सी नाल गुरु गोबिन सिंग जी चटनाल ही उस पठान दा सेरलादन देने पर थोड़े समय बाद ही गुरु गोबिन सिंग जी नदेड दी तर्ती ते ही जोती जोत समाजन देने ता एसी अज़दा इतिहास इतिहास दस्दियां कोई भी पुल्चुक हो गई होवे कोई शाब द एदर हो गया होवे ता उदे लही माफी चौने आसी साधियां वीडियोज जे तो नो वदिया लग दियाने लाइक दे सबस्क्राइब तुसी जरूर कर सकती ओ वाईगरूजी का खालचा वाईगरूजी की फ़ते